नमस्कार दोस्तों शुवागत है आपके इपने यूटूब चैनल एवी प्रिएस क्लासेश पर दोस्तों आज की इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं उससे पहले दोस्तों अगर आपने चैनल के साथ नहीं जूड़ रहे हो तो फ्ली चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में विल आइकन को जरूर प्रेस कर ले ताकि इसी प्रेकार से आपको सीटाइट एक्जाम डेट से जो भी लैटेस्ट अब्रेट आए अपने चैनल से म का समय ने बेश करते सीधे टाप लेट चलते हैं पूरी अपडेट आपको बता देते हैं तो वीडियो श्राट करने से पहले यहाँ पर मैं आपको बता दू कि अगर आप सीटाइट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपके लिए अनेकैडमी बहुत ही अच्छा फीचर लाई है आप लोगे सीटाइट की तैयारियों के लिएक डूस्तो यहां पर आप देख पारहेंगे कि आप लूग के लिए अनेकैडमी ने प्लस फीचर स्क्राशन कर दिया है कि क्या मिल जुद को मिलेह। टॉप एजुकेटर से आपको यहां पर स्टेट की तयारी कराई जाएगी और साथ में आपके जितने भी स्लेबस होंगे पूरी तरीके से आपके स्लेबस को कवर किया जाएगा दोस्तों इतना ही नहीं आप लोगों को यहां पर रिगुलर डाउट सेसन भी चलता रहा है अग आपको गाइडेंस भी स्टेट पर एक्षाओं को लेकर मिलती रहेगी दोस्तों यह बहुत ही अच्छा फीचर है आप लोगों के लिए अगर आप स्टेट की कंप्लीट तयारी करना चाते हैं तो यहां पर अनकेडमी ने कंप्लीट बैच कोर्स आपका स्टेट पेपर वन और पेपर 2 का जो बैच है वो इस्टार्ट कर दिया है 19 अक्टूबर यानि कि आज की डेट में आपकी यह कंप्लीट कोर्स का स्टेट पेपर 1 और 2 का बैच इस्टार्ट हो जाएगा आपको सभी बैचों का सब्सक्रिप्सन एक ही सब्सक्रिप्सन में मिल जाएगा तो आज ही आपसर्प्सन को ज्वाइन कर सकते हैं और आपको यहां पर बता देग्र कि जो आगर अगर को आघर करना चाहते हैं तो यहां पर आपके लिए भी जो आपका बैच है कंप्लीट प्रिप्रेशन शेट वह भी लांच कर दिया गया है दूस्ट यहां पर आप देख प आप उसके बाद आपके पैसे कुछ कम पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर आप डालिए गाइगा डोर ऑन पर को 10% discount मिल जाएगा दोस्तों मैंने टेट का सब्सक्रिप्सन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्सन बॉक्स में दे दिया है आप लोग आज ही जुएन करें दोस्तों यहां पर आप स्वीर पर देख पाएंगे आपके सामने एक ट्वीट दिखने हो मिल पा रहे हो त्वीट किया गय कि अबय चौधरी जी का साग गुसा जाहिर होता हुआ सीटेट एक्जाम डेट डेक्लेर करवाने को लेकर तुर और दोस्तों एक और ट्वीट यहां पर आपके लिए आया रहे है देखिए यहां पर प्रभात मर विश्वास जी ने लिखा आया कि सीटेट परिक्षा के ति तो यहां पर दोस्तों बहुत ही मतपूर और बहुत ही अच्छा यहां पर इनोने ट्वीट लिखा है कि सीटेट की परिक्षा है आप लोग चाहिए जब आयोजी करें लेकिन आप लोग परिक्षा की तिथी सुनिश्चित कर दे कि इस इतारी को हमारे सीटेट एक्जाम डे अच्छी से कर सके और दोस्तों अभी तक जो नहीं जारी किया गया है माले जी अभी आप लोग प्यारी कर रहे हैं तो इसी को लेकर दोस्तों काफी दोस्तों आप लोग वीज में असमंजस है डेकर दोस्तों सीटेट एक्जाम को लेकर तो अभी देखें सीटेट की तरफ से अपडेट आ रही है वो आपको साङच साब बता जा रहा है कि अभी जो आपके सीटेट की परिक्षाए है अभी नहीं आजित होंगी अभी बिल्कुल नहीं आजित होंगी विल्कुल बीभा के तरफ से अस्पेश्ट कर दिया गया है उन्होंने कहा है कि जैसे ही कोई अप्डेट आगी आपको अफिसर बेट्राब्ड मिले कि और उसों सीविय सी के तरफ से एक एडवाइस भी आ रही अगर आप एक त्WD करते हैं एक दिन में रखी टीट करते हैं तो आपका जो मैटर रहे हो त्रेंडिंग में जरूर जाएगा और आप लोग ट्वीट करेंगे तो अगर ठीट सिलाते ऑँ तो आप जाके ऐसे ही आप लोग ट्वीट कि दिए गा CT8 का exam date confirm करें कि इसी तारी तो हमारी CT8 की परिक्षा कराई जाएगी तो दोस्तों आपको ऐसे कुछ लिखना है उसके बाद आपको यहाँ पर hashtag का प्रियोग करना है CT8 exam date 2020 hashtag CT8 exam declared करो इस तरीके से आपको hashtag करना पड़ेगा उसके बाद आपको tag करना पड़ेगा CBSC India को तो आपको education minister को tag करना पड़ेगा रमेज पोकरियाल लिसंग जी को तो आप लोग इसी तरीके से उनको भी tag कीजेगा उसके बाद आपको education minister of India को भी tag करना पड़ेगा तो आप इसी तरीके से tag करके hashtag का प्रियोग करके आप CT8 exam date को जो trending है उसको ला सकते हैं और आपकी जब trending में बात जाएगी तो आप लोग की जो बाते हैं वो काफी तेजी से सुनी जाएगी आप लोग जाएगी तो दोस्तों जितने भी students इस वीडियो को देख रहे हैं आप जाए तुरंद अभी tweet कीजेए इसी तरीके से मैंने जैसे आपको बताया कि कैसा करना ह तो आप लोग इसी तरीके से आप tweet कीजेगा जो आपकी बाते हैं वो 100% सुनी जाएगी तो आप लोग जाएगी तुरंद फटा-फट tweet कीजेगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह update पसंद आई है अगर आपको यह update पसंद आई है तो please वीडियो को like जरू करिए है तो आप जाके जूट सकते हैं लिंक आपको description और comment box में मिल जाएगा और आप सभी ने वीडियो को देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद